क्रिकेट बहुत ही ज्यादा कंपेटिटिव गेम है एंड आप जब प्रैक्टिस जाते हो तो कोई ना कोई ऐसा बंदा दिख जाता है आपको जो कि बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है या एक बहुत अच्छे लेवल पर खेल रहा है या उसकी बैटिंग स्किल्स बहुत ज्यादा अच्छी है अगर आप खुद को उससे कंपेयर करो तो। तो इस केस में एक बहुत ज्यादा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आता है, एक बहुत ही लो फील होता है कि यार ये तो बहुत अच्छा है मेरे से एंड ये तो ऑब्वियसली खेल ही जाएगा, क्या मैं खेल पाऊंगा? और ये सब सोचकर आप अपना जो मेंटल टफनेस है उसको बहुत ज्यादा लो कर लेते हो। So hello cricketers, this is Umang Sethi and you're watching your favorite channel Modern Day Cricket. तो क्या कंपैरिजन करना सही है क्रिकेट में, एंड अगर सही नहीं है तो कैसे इसको कंट्रोल करें एंड कैसे इसे ओवरकम करके मेंटली टफ बन सकते हैं, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। साथ में मैं थोड़ा बहुत अपने बारे में भी कुछ कुछ शेयर करूंगा आपसे जो कि शायद आपने पहले कभी नहीं सुना हो। तो ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है आपके लिए। ये वीडियो अगेन एक लाइव काउंसलिंग सेशन का पार्ट है एंड अगर आपको लाइव काउंसलिंग सेशन में पार्ट लेना है तो लिंक नीचे दिया हुआ है, वहां पर जाकर अपना स्लॉट बुक कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पर उसके पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा के ऑल पे क्लिक कर लेना, क्योंकि क्रिकेट से related tips, tricks, techniques and vlogs मैं इस चैनल पर लाता रहता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's go.
अक्टूबर में, मतलब एंड अक्टूबर नहीं नहीं सॉरी नवंबर, एंटायर नवंबर मैं अभी धनबाद में था, छुट्टियां हुई थी, तो मैं कैंप में गया था। तो क्या था कि कैंप के जो पुराने से लोग थे, जो थोड़ा जूनियर्स भी थे, तो मैंने कहा कि इनका स्किल सेट मतलब नेक्स्ट लेवल इम्प्रूव हो गया है और मतलब मैं अभी वही का वही हूँ।
हाँ।
तो एक होता है ना कि थोड़ा अजीब सा ऐसा लगता है कि मतलब नेट्स में जा रहे हैं तो ये लोग का शॉट्स लग रहा है और मेरा थोड़ा दिक्कत हो रहा है, तो यही सब थोड़ा माइंड में आ जाता था, यही सब होता था थोड़ा।
हम्म। तो देखो यार, लाइफ में ना कंपेयर नहीं करना अपने आप को किसी के साथ, क्योंकि आप अगर अपने से ऊंचे किसी को देखोगे तो आप लो फील करोगे, और जो क्रिकेट अभी सीख ही रहा है, बैट पकड़ रहा है, उसको देखोगे तो आपको एकदम प्राउड वाली फीलिंग आएगी, भाई क्या है, मेरे को देखो मेरी क्या बैटिंग हो रही है ना।
हाँ।
तो ये ऊपर नीचे तो लगा ही रहेगा, ये तो मतलब बेसलेस है आपका जो आप कंपैरिजन कर रहे हो। और दूसरा यही है कि खुद को खुद से कंपेयर करो कि कल कैसा परफॉर्मेंस था, आज उससे बेटर है कि नहीं। आज अगर विराट कोहली भी अपने आप को क्रिस्टियानो रोनाल्डो से कंपेयर करे in in basis of fame, कितना पैसा है उसके पास, वो भी उदास हो जाएगा, क्योंकि विराट कोहली के पास उतना पैसा नहीं है जितना क्रिस्टियानो रोनाल्डो के पास है, राइट। तो जब वो इतने हाई लेवल में होकर भी लो फील कर सकता है एक सर्टेन कंपैरिजन में किसी और चीज पर, तो भाई कोई भी लो फील कर सकता है अगर आप कंपेयर करने जाओगे। तो कंपैरिजन बिल्कुल नहीं, चिल रहो, you are the king, ठीक है।
और कंपैरिजन हैप्पीनेस का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। मतलब आप अभी अगर खुश हो तो आपको दुखी होना है ना, आप फट से खुद को किसी से कंपेयर करो, फट से दुखी हो जाओगे, मतलब in a fraction of second. तो कंपैरिजन से जितना हो सके दूर रहो, क्योंकि हर एक इंसान डिफरेंट है, हर प्लेयर, हर इंसान डिफरेंट है। सबके लाइफ में कुछ ना कुछ अलग अलग बैटल्स चल रहे हैं, अलग अलग सिचुएशंस चल रहे हैं, अलग अलग कंडीशन, सर्कमस्टेंसेस, बहुत कुछ है। वो चीजें हमें दिखती नहीं, हम सिर्फ क्या देख रहे हैं कि अच्छा एक चीज में वो हमसे अच्छा है तो हम कंपेयर करने चल जाते हैं और उस पर्टिकुलर चीज को लेकर दुखी हो जाते हैं। अरे क्या पता उसकी लाइफ में कुछ और स्ट्रगल्स चल रहे हो, क्या पता वो नेट्स में तो अच्छी बैटिंग कर रहा हो पर मैच में अच्छा नहीं कर पा रहा, क्या पता मैच में अच्छा कर पा रहा हो पर सिलेक्शन मैचेस में उसके रन्स नहीं लग रहे। तो सबका अपना अपना बैटल चलता ही रहता है। इसलिए खुद को किसी से कंपेयर करना और उस बेसिस में खुद को बहुत ज्यादा डीमोटिवेटेड फील करना या बहुत लो फील करना बिल्कुल मतलब बेसलेस है, कोई मतलब ही नहीं है उसका।
खुद को खुद से कंपेयर करो कि कल कैसा परफॉर्मेंस था, आज उससे बेटर है कि नहीं। आप अपने मूवी के हीरो, अपने लाइफ के हीरो हो आप। आपको अपने पर ध्यान देना है, हर दिन बेटर होते रहना है, इससे आपका इंप्रूवमेंट होगा। बुझे समझे?
हाँ। एकदम एकदम। तो आप आप अभी भैया क्या यूट्यूब को अभी फुल टाइम अभी आप कर रहे हो क्या?
नहीं, मेनली तो ये तो मेरा पार्ट टाइम ही है। बेसिकली मैं तो क्रिकेट ही खेल रहा हूँ।
अच्छा।
मैंने बी बी ए किया ये नोएडा से, ग्रेटर नोएडा दिल्ली से।
हाँ हाँ, आपका वो क्यू एन ए में देखा था, जो टाइटेनियम मैट का बना रहे थे।
तो अच्छा अच्छा, बोला देखे थे।
हाँ हाँ।
हाँ हाँ, इसी के थ्रू सिंगापुर के कैप ने मतलब
आ, वो मेरे को समझ नहीं है भाई, आप क्या बैटिंग कंसल्टेंट अभी मतलब ऑफिशियली उसके हो गए क्या?
वो वो बेसिकली वो टीम आई हुई है यहाँ पर हमारे होम टाउन, तो उनको एक बैटिंग कोच चाहिए था, तो वो उन्होंने मतलब एक सीजन के लिए अपॉइंट किया है कि आप साथ में रहो।
अच्छा। अच्छा।
मैंने कहा कि हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं करेंगे। मतलब to teach is to learn two times.
हाँ हाँ।
अगर मैं किसी को बता रहा हूँ तो मेरा कंसेप्ट भी बहुत ज्यादा क्लियर होता है। जैसे अभी आपको लग रहा हो कि मैं आपको बता रहा हूँ, नहीं, आपको बताते बताते मैं भी सीख रहा हूँ, तो मेरा कंसेप्ट भी क्लियर हो रहा है।
हाँ।
तो इसलिए मैंने सोचा कि अरे क्यों नहीं करेंगे, जरूर करेंगे। क्या प्रॉब्लम हो रहा है, कैसे ठीक हो सकता है।
आपका उस वाले वीडियो से मेरे को बहुत फायदा हुआ था, जो आप वो बोले थे ना कि शॉर्ट ऑफ लेंथ बॉल या फिर इतना शॉर्ट बॉल फुल लेंथ इतना नहीं सोचना है।
हाँ हाँ,
तो उस उससे मेरे को वही लगता था, जैसे गुड लेंथ वाला ही जो बॉल होता है तो कभी जैसे क्या होता है कि कभी ज्यादा उछल जाता है, कभी नीचे रह जाता है। मेरे को वो वाला टिप बहुत हेल्प किया था आपका, जो आप बोले थे ना कि अगर विकेट में पेस है तो आप आगे आके थोड़ा आराम से वो ड्राइव, वो चेक ड्राइव वो मार सकते हो, लेकिन अगर थोड़ा रुक के आ रहा है तो आप पोजीशन को होल्ड करके बॉल को खुद आने दो।
हम्म हम्म हम्म,
तो इससे मेरा थोड़ा फायदा हुआ था।
एग्जैक्ट।
ये वाला जो आपका टिप था ये एक्चुअली मतलब मेरे लिए वर्क किया था ये वाला।
हम्म,
तो thank you.
हाँ जो, हाँ अरे कोई बात नहीं, thank you. क्या आप लोग के लिए तो चैनल है, जितने भी डैम्प विकेट्स होते हैं ना, क्योंकि मैं तो ओपनर हूँ और जनरली आप जब भी ओपन करते हो तो आ, ये गीला विकेट मिलता है बैटिंग के लिए।
हाँ।
तो गीले विकेट में क्योंकि ओवरनाइट वो खोल कर रखते हैं, ओस गिरता है तो फंस जाता फंसता है विकेट।
हम्म।
तो उसमें यही करना पड़ता है, बॉल को आने देना पड़ता है, टैप करके सिंगल।
और पता है यही सब चीज होता है ना जो एकेडमी में कोच लोग नहीं बताता उतना, कि मतलब एग्जैक्ट कि मेरे को समझ आए कि हाँ मेरे भाषा में कि हाँ मेरे को क्या करना है।
हम्म हम्म वो लोग मोस्टली कोचेस को मैंने देखा है, वो लोग ना भारी भारी टर्म उठा लेंगे कि एग्रेशन, फिर इंटेंट होना चाहिए, पॉजिटिविटी, ये वो।
तो उस, ये इससे हेल्प होता थोड़ा। हाँ हाँ।
अरे भाई मतलब क्या होता है, एग्जैक्ट कहना क्या चाह रहे हो? तो मतलब एक हाँ, तो वो बात तो सही है।
वही वही।
इसी वजह से मतलब ये मेरे को एक गैप दिखा कि एक प्लेयर अगर थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर करे तो बहुत ज्यादा हेल्प हो सकता है नए प्लेयर्स को जो ऊपर आ रहे हैं।
नहीं, आपका चैनल बहुत हेल्प करता है भाई, आप ऐसे ही बनाते रहिएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, thanks a lot, thanks a lot, बहुत अच्छा लगा सुन के।
ओके सो क्रिकेटर्स, जितनी बातें मैंने बताई आपको वो सारा ध्यान में रखना एंड कभी भी खुद को दूसरों से कंपेयर मत करो, क्योंकि हर एक इंसान, हर एक पर्सनालिटी, हर एक प्लेयर बिल्कुल डिफरेंट है, ठीक है। हमेशा काउंट your blessings कि आपको क्या क्या चीजें मिली है और आप कैसे उन चीजों को यूज करके और आगे बढ़ सकते हो। खुद को खुद के साथ कंपेयर करना है, कल आप कैसे थे, आज उससे बेटर कैसे हो सकते हो एंड आने वाले टाइम पर अपना बेस्ट वर्जन कैसे हो सकते हो, उस पर ध्यान देना। सो, अपने आप को इंप्रूव करने पे फोकस करना है, दूसरों को देखकर कभी भी अपने ऊपर गलतियां या फिर अपने आप को लो फील नहीं कराना है, क्योंकि वही बात है ना कि जब आप रेस में दौड़ते हो, रेस में दौड़ते दौड़ते कभी भी आप बगल वाले को नहीं देखते हो। अगर आप बगल वाले को देखोगे तो आपका जो एम है, आपका जो वो रिबन सामने लगा हुआ है, वहां से फोकस हट जाएगा, तो आप ऑटोमेटिकली स्लो हो जाओगे और दूसरे को भी देखते रह जाओगे, वो आगे बढ़ जाएगा। तो जब रेस में दौड़ना है तो सामने वाले रिबन को देखकर उसी में फोकस करके अपना सारा एफर्ट उस तरफ लगाना है, ठीक है। क्योंकि ये लाइफ भी एक रेस जैसा ही है, आप दौड़ रहे हो, आपका कंपटीटर है, कंपटीटर को देखोगे, आप कंपटीटर की बैटिंग देख रहे हो, उसका अच्छा स्किल देख रहे हो, अच्छा परफॉर्मेंस देख रहे हो, और आप जो अपने लाइफ का रेस दौड़ रहे हो उसमें आप अपने गोल पर फोकस ही नहीं कर रहे हो, क्योंकि आपका सारा ध्यान बगल वाले पे है कंपैरिजन में। सो, बिल्कुल कंपैरिजन से दूर रहना, ये बहुत बड़ा एक एनिमी है आपके ग्रोथ के लिए। सो, हमेशा इन चीजों को ध्यान रखना। And that's it for today. Hope so बहुत ही इंफॉर्मेटिव एंड बहुत ही motivational video रही हो आपके लिए। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, कमेंट करके जरूर बताना कि क्या आप सच्चे दिल से बताना क्या आप कंपैरिजन करते हो किसी भी प्लेयर से खुद को। और अगर आपको भी इस तरह से लाइव सेशन बुक करना हो तो लिंक नीचे दिया हुआ है, जाकर क्लिक करो, फॉर्म फिलअप करो, हमारी टीम आपको कॉल करेगी एंड बहुत जल्दी आपका लाइव सेशन कंडक्ट करा दिया जाएगा। एंड ऑल्सो अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye bye, take care, stay safe, work hard and believe in yourself. Thank you.